कुरुंतियों के नाम पौलुस प्रेरित की पहली पत्री आठवा अध्याए अब मूर्तों के सामने बली की हुई वस्तों के विशय में हम जानते हैं कि हम सब को ग्यान हैं ग्यान घमंड उत्पन करता है परंतु प्रेम से उन्नती होती है यदि कोई समझे कि मैं कुछ जानता हूँ तो जैसा जानना चाहिए वैसा अब तक नहीं जानता परंतु यदि को कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है, तो उसे परमेश्वर पहिचानता है। सो मूर्तों के सामने बली की हुई वस्थों के खाने के विशय में, हम जानते हैं कि मूरत जगत में कोई वस्थो नहीं, और एक को छोड़, और कोई परमेश्वर नहीं। यद्यपी आकाश में और प्रत्वी पर बहुत से ईश्वर कहलाते हैं, जैसा कि बहुत से ईश्वर और बहुत से प्रभु हैं, तो भी हमारे निकट तो एक ही परमेश्वर है, अर्थात पिता, जिसकी ओर से सब वस्तुएं हैं, और हम उसी के लिए हैं, और एक ही प्रभु ह अर्थात यिश्य मसी जिसके द्वारा सब वस्तु में हुई और हम भी उसी के द्वारा हैं। परंतु सब को यह ज्यान नहीं। परंतु कितने तो अब तक मूरत को कुछ समझने के कारण मूरतों के सामने बली की हुई को कुछ वस्तु समझ कर खाते हैं। और उनका विवेक निर्बल होकर अशुध होता है। भोजन हमें परमेश्वर के निकट नहीं पहुचाता। यदि हम न खाएं तो हमारी कुछ हानी नहीं। और यदि खाएं तो कुछ लाब नहीं। परंतु चौकस रहो। ऐसा नहो कि तुम्हारी यह स्वतंतरता कहीं निर्बलों के लिए बली की हुई वस्तू के खाने का हियाव न हो जाएगा। इस रीती से तेरे ग्यान के कारण वह निर्बल भाई जिसके लिए मसीह मरा नाश हो जाएगा। तो भाईयों का अपरात करने से और उनके निर्बल विवेक को चोट देने से तुम मसीह का अपरात करते हो। इस कार यदि भोजन मेरे भाई को ठोकर खिलाए, तो मैं कभी किसी रीती से मांस ना खाऊंगा, ना हो कि मैं अपने भाई के ठोकर का कारण बनूँ.